कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का प्रोग्रस अकेडमी की ऑनलाइन प्रेट्फॉर्म पर आज हम बात करने जा रहे हैं 29 मही 2020 के सभी कि इंपॉर्ण करेंट फेर्स की तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कल के हमारे कॉश्चन आफ दे की कल मैं आपसे पूछा था हाल ही में किस राज्य सरकार में किसानों की अनुवंद घ्रिसी की अनुमतिक दी है तो अभी हाल ही में हाल ही में क्या किसानों की किसानों को आर्थिक लाब हो किसानों में विकासदर है जो खेती के तरफ लोगों का रुजान बड़े जैसा आप सभी लोग देख रहे हैं कि कोविट-19 के कारण बहुत सारे बिजनेस बंद हो रहे हैं बंद चल रहे हैं अभी लेकिन क्रसी जो है वो कार लगात करता देने के लिए उड़ीता की जो सरकार है उसने पनुभंद क्रसी की अनुमती दी है और उसके तहित क्या होगा जो सरकारी जमीन होती है जो ऐसी पड़ी हुई है तो उसके लिए कॉन्टेक्ट बेस पर पार्मिंग वहां पर की जाईगी चलिए आगे बढ़ते हैं के वंद धन सामाजिक जागरुकता अभियान की है तो अबही क्या हुआ है यूनिसेफ के साथ हुआ है यूनिसेफ के साथ यहां पर दो बर्ड ऐसे हो गए जो आपको आप जानने के राप्यों पर पहले से आप लोग जानते होंगी और eight वंद्धन सामाजिक दूरी जागर तो अब देख लेते हैं कि बात की जाए तो यह इसका फुल्फॉप होता है ट्राइवल कॉपरेटिव मार्केट फैडरेशन जन जाती लोगों के लिए जो बनवा रहते हैं उनके लिए काम करती है उनके आपक विकास के लिए काम करती है सब्सक्राइब के लिए सिक्षा समवाद आदी के लिए आवश्यक्त सामद्री उपलब्द कर आई है बातचीत हो सके उनके कॉंटेक्ट होता रहा है उनकी चलता चलती रहे तो युनिसेफ में किया उनके लिए बहुत सारी इंपॉर्टेंट जो प्रवाइड कर आई है और इ जैसे अभियान चलाय जा रहे हैं जिसके फुरू क्या है उनको बताया जा सके कि आपको क्या करने से आपको क्या लाब मिलेगा क्योंकि आप सभी जानते हैं जनजाती जो लोग होते इतनी जादा सिक्षट नहीं होते और यहां पर देखिए अब यह सब कर कौन रहा है यह स अग्राम में आजाता है तो युनाइटिग नेशन्स इंटरनेशनल चिल्डर्न इमर्जेंसी पंड इसका मुख्याला यूयॉर्क में है वर्तमान में इसके जो हैड है वो हैंडी एटा एच पूर है आगे बढ़ते हैं इसकी तरफ हाल ही में किस राज्य सरकार में 47,000 से अ सब्सक्राइब से अधिक के संजोता है जो ग्यापा ने उस पे हस्ताक्षर की है तमिल नाडू सरकार ने तमिल नाडू सरकार ने ऐसा काम किया और इसमें जो है 47,000 एक सो पचास लगबग नौक्रियों के सरजन की इसमें बात कही गई है और 15,128 करोड रुपे इस सत्रा जो समझोता ग्यापा ने उस पे हस्ताक्षर किये गए और इस समझोते के तहर बहुत सारी कंपनियां जैसे डैमलर इंडिया, सौलकॉंक, महिंद्रा ऐसी बहुत सारी कंपनियां जो है वो तमिल नाडू में निवेश करेंगी और यहां के लिए बात की जाएते ज इस से लगबग 10,000 नौकरियों का सरजन होगा इस तरीके से क्या हो रहा है कि जो ब्रिदेशी निवेश हो रहा है इस से इस से तमिल नाडू में रोजगार आएगा और एक जो आर्थिक मंदी जिसकी बात कही जा रही है पूरी दुनिया में जिसका एक दर बना हुआ है इस कि निर्मान के लिए एक ड्राफ्ट बिल तयार कर रही है कि आई जेस का प्रावधान सम्मिधान की किस अनुचिद में है जैसे आप में देखा यूपी एस एक पेपर होता है जिससे क्या होता है आईएस आईपीएस बनते तो इसी की तरज में एक और पेपर इस परिक्षा होने का फ्रावधान वहांती सम्मिधान में है और उसके तहट क्या होगा अखिल भारती नियाक सेवा परिक्षा हो गिसको चालू किया जाना है पूरस के लिए भारत सरकार जुआ ६ाब्रा न गारे धिगन कर रही है और यह विदहराक्र यार कि जालिए किया जाएगा sazo प्रावधान लिखा गया है और इसके तहट होगा इसके तहट क्या है विद्धियक क्वानितम रूप दिया जाएगा भी भारा सरकार इसको देने की पोसेश कर रहे है और इससे होगा कि एक प्रव्य स्रूर मेरह हो जाएगी और इस तरीकित और स्टस्रीख स्थार्ट करने की बाद चल रही थि और AIJS का जो प्रावधान है उन्नीस तो चैप्तर में जो बैालीसवा संतोधन था उसके माध्यान से अनुच्छे तीन तो बारा में सामिल किया गया था बरतमान में जो बिमिन उच्छे नयाल है और राजलोग सेवा आयोग है इनकी भर्ती के लिए परिक्षा आयोजित किये जाती है ठीकर है राजलोग सेवा आयोग अभी इसकी परिक्षा को आयोजित करता है चली आगे बढ़ते हैं बच्चों के लिए लिखी गई पुत्तक द सबसे पहले बुक ही बनी किसके बाद मूवी बनी है वलीवुट की मूवी तो इसको लिखाए किसमें यह आपके सामने रही जेके रॉलिंग और इनके बारे में इंट्रस्टिंग पैक्ट आपको याद रखना है दुनिया की पहली बिलेनियर की जो की ऑथर होते हुए बिल क्या किया बच्चों के लिए एक कालपनिक परी कर था जिसको पेरी टेल कहते हैं वह लिखी है जिसका नाम क्या था दाइका बॉग है और यह मुफ्त ऑनलाइन पब्लिश की जा रही है 26 मई से 26 मई को की गई है और यहां हर हफते एक इसका जो एपिशोड है हर हफते इसको पॉब्लिश किया जाएगा एक पार्ट का और यह साथ से नौ साल के बच्चों को एक ध्यान में रखके बनाए गई है और नवंबर 2020 तक नवंबर 2020 तक क्या होगा इसकी प्रकास्त की जाएगी और जैसा अभी मैंना बताए कि 26 मई से इसकी जो है ऑनलाइन पार्ट स्टोरी जो पार्ट से अभी अवेलेवल हो गए हैं तो यह पार्ट जो है दस जुलाई तक पूरे कंप्लीट हो जाएंगे जिसमें पूरी बुक लिखी है तो आपको याद रखना है जेकी रॉलिंग और नौंबर 2020 में क्या हो जाएगा इनकी बुक भी पॉब्लिश्ट हो जाएग द three variousיך मैं जाता है तो आपको याद रखना है 28 मई को 28 मई को हर साल वेल वेल जाता हूंप लिए प्रें किया सबसद्र性 प्राणी है जो क्या है इस्तन पाई है जिसे आम तोर पर समुद्री गाय कहा जाता है और जैसा की विशेषग्यों का मानना है कि यह जो है एक संकट ग्रस्त समुद्री पर जाती है और जिसको रक्षत किया जाना बहुत जाला जरूरी है अब जैसे जी लॉजिकल सर्वेट ऑफ इंडिया तकी जो यार तेरा की रिपोर्ट आए थी उसके अनुसार अन्वाने को बार दी सम्मू गुजरात की कच्छ खाड़ी और जि आसटेलिया के पस्वी तड़ों पर एक चक्रवातिय तूफान ने नुकसान पहुंचाया है इसका नाम क्या है तो अब आपको बताए कि भारत में आया था भारत में आया था बाइल करीब जो यहां पर तटी इलागों में इसमें यहां पर कोरा मचाया हुआ था तो यहां पर जो औस तो पर चक्रवाती तूफान आया उसका नाम क्या उसका नाम है मंगा तूफान जो है और यह जो है दक्षणी हिंद महासागर से आ रहा है और इसकी जो रफ्तार बताई जारी तो किलो मेटर प्रती हुआ तो याद रखना आपको को चीज दो नाम क्या है दा कि इंडियान बार ऑफ इंडिपेंडेंटेंस दैंनेंड एटीन फिटीश सेवें और 28 मई को क्या हुआ कि प्रधानमंति नायन मोधी जी ने मन की बात रेडियो कौरेक्रम की जरी वीर सावर जी को सर्धानजली अर्पित पी और उन्हें ये बताया कि जो 18 संता उनका विद्रो नहीं था वो एक सुतंता का पहला संधर्स था और जिसने देश को सुतंता के प् इनका जो जन्हें 1823 में 1883 में हुआ था आपको याद रखना आगे बढ़ता हैं वायु सेना ने किस स्वदेसी हलके लडाकु विमान के दूसरे स्कॉडरन का सुभारंद किया है तो अभी देखिए बहुत अच्छी बात है कि मेके इंडिया जो प्रोसेस काफी आंगे बढ अब बात यहां पर देखिए बायु सेना की चल लगी है तो बायु सेना की स्थापना कब हुई वायु सेना की स्थापना की स्थापना की गई थी आठ अक्टूबर 1932 को और वर्तवान में जो हमारे वायु सेना प्रोमुख है मैंने अभी बताया एयर चीफ मार्कल मार्शल आरकेस भधोडिया चलिए आगे बढ़ते हैं पीके नायर को किस देश में भारत का नया राजदूथ निफ्ट किया गया है तो पीके नायर को नाइजर देश में कहां पर नाइजर देश में भारत का पहला राजदूद न्युक्त किया गया है जो नाइजर गंडराज्ज है उसको वहां पर प्रेम के नायर को यहां पर नायर राजदूद न्युक्त किया गया है और यह बर्दवान में हमबन टोटा म महावानिज दूद की रूप में तैनात है एप यहां जो है नाईजर की मैं राज़दूद बने हैं तो यहां पे क्या होगा यहां पर राजी सक्तरवाल का इस्थान लेंगे अब बात हुए नाईजर की जैसा कि आप मैप में देख पा रहा हैं और यहां पढून का फ्लैक भ किह गवारा कॉलिंग एप्लिकेशन जारी किया गया है तो अभी हाल सकते हो इस इस एप के जरीह आप एक समय में आठ लोग ग्रॉप कॉलिंग में एड हो सकते हैं और क्वाइब एप्लिकेशन जो कैचक है कैचाप है इसकी मदद से उपियों करता अन्य उपियों करता हो से बात करने और कॉल करने के लिए कि मैं सक्षम हो पाएंगे और बात करें फेस्बुक की तो फेस्बुक की जो इस्थापना है वह परबरी 2004 में होई थी और इसके संस्थापक और CEO कौन है पाउंडर और CEO मार्क जकरवर्क हैं और अभी फेस्बुक काफी खबरों में रहा है कि रिलाइंस जीओ मैं इसने हिस्थादारी अपनी खरीदी नौदेसम नौनो प्रतीसत रिलाइंस के साथ ही इसने सुपर है बनाने का एक करार किया है तो काफी सारी निउस अभी फेस्बुक से आई है अभी जन्याती विभाग में इसने थोड़ा सा अपना योगदान दिया तो आपको याद रखना है सारी न्यूस को असूसियेट करके रखना है अपने पास को अब आज का हमारा कॉस्टन देख लेते हैं भारती जीवन दीमा निगम एलाइसी ने किस संसोधित योजना को ल योजना और यहां पर चार में से आपको एक राइट आंसर बताना है तो आज के लिए वह इतना ही मिलते हैं गल तब तक के लिए धन्यवाद